हिंद दोस्तों, तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel vlogfouji में। ढेर सारा प्यार देने के लिए धन्यवाद, और इतना सारा आप लोग मुझे पसंद करते हो उसके लिए thank you. आप लोग इतना समय निकाल रहे हो और वीडियो को देख रहे हो उसके लिए धन्यवाद, क्योंकि इतने समय आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा बिजी शेड्यूल होगा, क्योंकि आपके पास में S S C, C G L, R C H S L, C R P F का और कई सारे एग्जाम्स ऐसे हैं जो लगे हुए हैं, और एक ही उसमें एक ऐसा एग्ज़ाम भी है जो आप लोगों की ज़िंदगी संवार सकता है, ज़िंदगी बदल सकता है। तो rpf SI और कांस्टेबल की बात करते हैं, और rpf SI और कांस्टेबल में हम rpf constable की बात करते हैं, क्योंकि rpf constable की वैकेंसी अच्छी खासी है, चौवालीस सौ वैकेंसी के अप्रॉक्स हैं। और मैं आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग अगर थोड़ा सा आप लोगों की तैयारी अगर इनिशियल स्टेज में है तो मैं कहूँगा rpf constable की तैयारी करिए। rpf जो सब इंस्पेक्टर की है, rpf sub inspector में चार हज़ार, चार हज़ार वैकेंसी नहीं है, जबकि चार सौ वैकेंसी के अप्रॉक्स हैं। इसकी मेड मैं हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ आप लोगों को कि वन टेन के अप्रॉक्स जाएगी। पेपर अगर सिंपल आता है या मॉडरेट भी आता है पेपर, लेकिन जो इसकी मेरिट है वन टेन के अप्रॉक्स रहेगी, नॉर्मलाइज्ड स्कोर में बता रहा हूँ, चाहे पेपर मॉडरेट हो चाहे या सिंपल हो, ठीक है ना, इतना रहने रहेगी, क्योंकि चार सौ वैकेंसी और कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है। आप लोग देखते होंगे कि आपकी लाइब्रेरी में आपके साथ में ही बैठा बगल वाला जो बंदा है या फिर जो, जो एस्पिरेंट्स है वो जो तैयारी कर रहा है वो भी इसी की तैयारी कर रहा है जिसकी आप तैयारी कर रहे हो। तो आप लोगों के लिए एक छोटा सा सजेशन ये रहेगा, जो लोग इनिशियल स्टेज में है, जिन लोगों को अभी तैयारी नहीं कर रहे हैं या फिर तैयारी जिन लोगों ने अभी स्टार्ट की है, तो उनके लिए मैं कहूँगा कि rpf constable की तैयारी करिए, क्योंकि उसकी जो वैकेंसी है चौवालीस सौ वैकेंसी है, उसमें आपका प्लेसमेंट हो सकता है, अच्छी तरीके से हो सकता है और अच्छी जॉब है अपेक्षाकृत और किसी पोस्ट के लिए, और क्योंकि ये सेंट्रल की जॉब होती है और इसमें अच्छी खासी आपकी सैलरी आएगी। अच्छी खासी इन द सेंस कि मैं ये कहूँगा कि तीस से पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी, और प्लस उसके बाद में क्या टी ए डी अच्छा बन जाता है इसमें। rpf constable की बात कर रहा हूँ। तो अभी हम आपके जो क्वेश्चंस हैं उनको लेते हैं। कई सारे क्वेश्चंस आप लोगों ने किए, उसके लिए thank you. और कमेंट सेक्शन में आप क्वेश्चन भेजते रहिए, क्योंकि उसी से ही चीज़ें ऐसे होता है कि मोटिवेट होता हूँ मैं। तो सबसे पहले आप लोगों का ये है कि आ, क्या है कि ये जनवरी से पहले इसका पेपर नहीं होगा, क्या ऐसा कुछ है? और एससी गर्ल्स के सेफ स्कोर क्या है? ये गूगल में एक को दो सितंबर का पेपर शो कर रहा है कि दो सितंबर में पेपर होगा। और rpf की वैकेंसी बढ़ सकती है क्या, ये क्वेश्चन है। maths की बुक बताइए, बहुत वीक है math, math की बुक के लिए बात हो रही है। और जीके को लेकर के बात हो रही है कि जीके का कैसे स्टार्ट करें, जीके को कैसे पढ़ें, अगर हम लूसेंट से पढ़ रहे हैं तो जीके लूसेंट से हम कैसे पढ़ें, या फिर कोई भी एज ए किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं तो उसको मैं कैसे पढ़ सकता हूँ। तो सिलेक्शन के लिए कितने नंबर चाहिए, एक ये क्वेश्चन है आप लोगों का। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि एससी गर्ल्स का सेफ स्कोर के लिए एक एक कमेंट है। तो पहले तो बात करते हैं कि पेपर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका सेफ स्कोर क्या रहेगा। अगर सेफ स्कोर मैं कहूँ कि प्रीवियस ईयर का अगर पेपर देखें तो उसके हिसाब से अगर सेफ स्कोर अभी का जो होगा तो जिस हिसाब से वैकेंसी कम है सब इंस्पेक्टर की 400 वैकेंसी के अप्रॉक्स है, जिसमें एस सी एस टी की और कम है, तो उसमें मैं कहूँगा कि 100 या 95 से 100 के बीच में अगर आपके नंबर बन रहे हैं तब आप समझिए कि हाँ आप कंपटीशन में हैं, ठीक है ना। अगर आपके नंबर कम हो रहे हैं, देखो मैं आपको सही से बताऊँ तो अभी आप लोग अगर मॉक दे रहे होगे तो मॉक में क्या हो रहा होगा, आपका जो इतना नंबर अभी बन रहा होगा 70 से 80 के अप्रॉक्स बन रहा होगा नंबर। मैं सही बता रहा हूँ, आप लोग चाहे कुछ भी बोलो, अगर आप लोग अच्छे एस्पिरेंट्स हैं तो आपके 90 बनने होंगे, क्योंकि क्या है कि करंट का आप कहीं से भी करंट आती है और उसका आप इतना ज़्यादा नहीं कर सकते अभी, क्योंकि अभी आप इनिशियल स्टेज में पढ़ाई कर रहे होंगे और क्या है कि आप अभी हिस्ट्री को कवर कर रहे होंगे या फिर जियोग्राफी को कवर कर रहे होंगे, जीके को लेकर के बात कर रहे हैं। अगर आप रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में आपने 35 में 35 नंबर आप अगर कर रहे हैं अभी, और math में अगर आपके 30 नंबर सही हो रहे हैं तो 70 नंबर आपके सही हो जा रहे हैं, यानी 65 नंबर हो गए आपके, और उसके बाद में 15 नंबर 20 नंबर आप उसमें जीके में गेन कर रहे होंगे, इतना भी कर रहे होंगे, इतना आपका मॉक में आ रहा होगा। अब आपको क्या है कि इसको किस हिसाब से बेहतर बनाना है, किस हिसाब से अच्छा करना है, आपको उस पर काम करना है, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। ये आप अगर रोज मॉक दे रहे हैं तो मॉक में क्या है कि आपका जो उसका सोल्यूशन है उसको सोल्यूशन को पढ़िए, सोल्यूशन ही मेन है। जो आपका क्वेश्चन फंस रहा है उसको पढ़िए, उसको देखिए, उसको लिखिए। उसके लिखने के बाद में अगले दिन जब आप मॉक लगाएं या उससे पहले, मॉक लगाने से पहले उसको देखिए, उसको रिवीजन करिए, ठीक है। यही चीज़ है, यही हर एक एग्जाम को निकालने के लिए एक छोटी सी इनिशियल सी चीज़ है। आपको रिपीटिशन जरूरी है, आपको रिवीजन जरूरी है। तो उसके लिए जो आपका क्वेश्चन फंसेगा तो वो जो क्वेश्चन फंसेगा उसके लिए आपको लिखना जरूरी है। एक कॉपी लीजिए, एक पेन लीजिए, एक वाइट कलर का ऐसा एक ए फोर साइज का, अगर ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो ए फोर साइज का आप ये ले सकते हैं पेपर, जिसको आप क्या कर सकते हैं कि उसमें आप लिख लीजिए जो आपका पेपर, जो आपका मॉक में फंसा हुआ है, जो आपको दिक्कत हो रहा है, जो आपको समझ नहीं पा रहे हो, उसको लिखिए। उसके बाद में उसको आप अपने पॉकेट में डाल लीजिए। आप कहीं जा रहे हैं, आप या फिर आपके पास में 10 मिनट का समय है या 5 मिनट का समय है या आप ट्रेवल कर रहे हैं, तो उसको निकालिए, देखिए एक बार सरसरी निगाह से, और फिर उसके बाद रख दीजिए। फिर उसके बाद में फिर आधा घंटे के बाद में फिर निकालिए, फिर देखिए सरसरी निगाह से, फिर रख दीजिए। ये हो गया आपका रिवीजन का तरीका जो मैं बता रहा हूँ, इसको फॉलो करेंगे आपका सिलेक्शन हो जाएगा 3 से 4 महीने में ही। तो क्योंकि RPF constable की भी अच्छी वैकेंसी है और 4400 वैकेंसी कम नहीं होती है, बस आप लोगों को क्या करना है उसके लिए तैयारी अच्छे से करनी पड़ेगी। उसके लिए आपको बस फोकस करना है आपको जीएस में भी और आपको math और रीजनिंग में भी। math और रीजनिंग में, रीजनिंग का मैं बताऊंगा तो रीजनिंग का आप प्रैक्टिस जितना करोगे उतना ही सही सही रहेगा आप लोगों के लिए। पर math की भी यही चीज़ है, math और रीजनिंग का दोनों का यही है कि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। तो प्रैक्टिस आपको करनी ही पड़ेगी, प्रैक्टिस जरूरी है उसके लिए। जहाँ पे आपके क्वेश्चन, जिस पैटर्न के क्वेश्चन फंस रहे हैं उसको आप नोट डाउन करिए, उसको आप देखिए, यूट्यूब पे देखिए, या फिर आप अपने जिस पे आपने पढ़ा है, जिस बुक से आपने पढ़ा है, इनिशियल बुक, उसको देखिए। उसको देखने के बाद में जिस पैटर्न का है उस पैटर्न के दस क्वेश्चंस लगा डालिए, बीस क्वेश्चंस लगा डालिए, तीस क्वेश्चन लगा डालिए, जितना आपको लग रहा है उस पैटर्न की, कि उस पैटर्न से कभी कभी गलत नहीं होना चाहिए ये। फिर उसके बाद में आपको ये हो जाएगा आपका तरीका, ये है तरीका math को पढ़ने का। तो ये math और रीजनिंग दोनों का तरीका है। जीएस के लिए क्या है, जीएस के लिए आपको अगर बीस से पच्चीस नंबर अभी आ रहे हैं तो आपके इन फ्यूचर में इन फ्यूचर में चालीस के प्लस तक नंबर आ जाएंगे। बस आपको क्या है, थोड़ा सा करंट देखना है। करंट के लिए मैंने एक vlogfouji चैनल की शुरुआत भी की है टेलीग्राम पे, तो आप जा करके उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि क्या है कि उससे आपको मैं अपडेट दे सकता हूँ चीज़ों को लेकर के कि ये जो बुक्स हैं या फिर ये जो पीडीएफ है इसको पढ़ लीजिए, यहाँ से आएगा। ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, जो बारीक चीज़ें हैं, मैंने वो उस ग्रुप में डालता हूँ, उसको देखिए और उसको देखने के बाद में आप उससे डिस्कस भी कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका RPF constable का पढ़ने का तरीका, ठीक है ना, सिलेक्शन लेने का तरीका, ठीक है, इतना ज़रूरी है आप लोगों के लिए। और चलो ठीक है, अगले सेशन में बताएंगे कि आप लोगों के जो कमेंट्स थे उनको मैं अगले सेशन में ले लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी के लिए फिर रखते हैं, फिर अगले सेशन में मिलेंगे। जय हिंद।